काटना है।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से The Filmithinkar के एक और नए वीडियो में। तो दोस्तों आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं एक्शन थ्रिलर और क्राइम मर्डर मिस्ट्री पर बनी पांच बेहतरीन साउथ इंडियन मूवीज के बारे में, जिसमें आपको एक्शन और थ्रिलर के साथ साथ बेहतरीन सस्पेंस भी देखने को मिलेगा, जिसे देखने के बाद आप भी कहोगे
क्या बात है सर, क्या बात है सर।
और दोस्तों सबसे अच्छी बात यह है कि आज की वीडियो की सभी मूवीज आपको हिंदी में YouTube पर ही देखने को मिल जाएंगी। और अभी तक आपने हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो प्लीज़ इसे भी जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दी गई है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं बिना कुछ देरी के।
दस साल पहले हुआ बर्मा कॉलोनी का किलिंग केस और अभी शहर में हो रहे चाइल्ड किलिंग का किलर ये दोनों एक ही आदमी है।
तो नंबर फाइव पर आती है साल 2023 में रिलीज हुई एक बेहतरीन क्राइम थ्रिलर वाली फिल्म उग्रम। अगर बात करें फिल्म की कहानी की तो फिल्म में दिखाया गया है एक पुलिस अधिकारी शिव कुमार, जिसका परिवार एक दुर्घटना के बाद अस्पताल से लापता हो जाता है। तो शिव कुमार अपने परिवार को ढूंढने और एक उलझे हुए रहस्य का खुलासा करने के लिए निकल पड़ता है। आखिर वो कौन सा रहस्य है और शिव कुमार अपने परिवार को खोजने में कामयाब हो पाता है या नहीं, ये जानने के लिए आपको इस फिल्म को देखना होगा। तो अगर दोस्तों आपने इस फिल्म को मिस कर दिया है तो इस फिल्म की लिंक डिस्क्रिप्शन में नंबर फाइव पर प्रोवाइड कर दी गई है। और इस फिल्म को I am D पर six point two out of ten की रेटिंग मिली है। और फिल्म के मुख्य भूमिका में अल्लारी नरेश और मिर्ना मेनन के साथ और भी कलाकार देखने को मिले थे। और उसके बाद नंबर फोर पर आती है साल दो हज़ार बीस में रिलीज हुई मर्डर मिस्ट्री क्राइम थ्रिलर वाली फिल्म फॉरेंसिक। बात करें फिल्म की कहानी की तो फिल्म में दिखाया गया है शहर में रहस्यमय तरीके से हो रही हत्याओं की संख्या बढ़ने के बाद एक मेडिको लीगल एडवाइजर सैमुअल अपने फॉरेंसिक कौशल से इन रहस्यमय हत्याओं की सच्चाई का पता लगाता है। तो इन सबके पीछे अल्फोंस कुरियन नाम का एक साइको किलर निकलता है। तो अगर दोस्तों आपने इस फिल्म को मिस कर दिया है तो इस फिल्म की लिंक डिस्क्रिप्शन में नंबर फोर पर प्रोवाइड कर दी गई है। और इस फिल्म को I am D पर six point eight out of ten की रेटिंग मिली है। और फिल्म के मुख्य भूमिका में टोविनो थॉमस और ममता मोहनदास के साथ और भी कलाकार देखने को मिले थे। और इसके बाद नंबर थ्री पर आती है साल दो हज़ार उन्नीस में रिलीज हुई एक्शन थ्रिलर वाली फिल्म हंड्रेड। बात करें फिल्म की कहानी की तो फिल्म में दिखाया गया है एक युवा पुलिसकर्मी सत्या जो कंट्रोल रूम में तैनात होने पर भी अपनी किस्मत को कोसता है। हालांकि कहानी में चीजें तब बदल जाती हैं जब कंट्रोल रूम में वह सौवां कॉल लेता है तो उसका जीवन पूरी तरह से बदल जाता है। तो दोस्तों वह रहस्यमय कॉल कौन करता है जिसकी वजह से सत्या का जीवन पूरी तरह से बदल जाता है, ये सब जानने के लिए आपको इस फिल्म को देखना होगा। तो अगर दोस्तों आपने इस फिल्म को मिस कर दिया है तो इस फिल्म की लिंक डिस्क्रिप्शन में नंबर थ्री पर प्रोवाइड कर दी गई है। और इस फिल्म को I am D पर six point five out of ten की रेटिंग मिली है। फिल्म के मुख्य भूमिका में अथर्व और हंसिका मोटवानी के साथ और भी कलाकार देखने को मिले थे। और उसके बाद नंबर टू पर आती है साल दो हज़ार इक्कीस में रिलीज हुई एक्शन फैंटेसी फिल्म टेडी।
आया ना मजा?
बात करें फिल्म की कहानी की तो फिल्म में दिखाया गया है श्री विद्या नाम की एक लड़की जो भ्रष्ट डॉक्टरों की वजह से कोमा में जाने से उसकी मौत हो जाती है और उसकी आत्मा एक टेडी बियर में प्रवेश कर लेती है और इसके बाद वह शिव की तलाश करती है, जिसके साथ मिलकर उन भ्रष्ट डॉक्टरों के अपराधों को उजागर करती है। और कहानी में आगे क्या होता है जानने के लिए आपको फिल्म देखनी होगी। फिल्म की लिंक डिस्क्रिप्शन में नंबर टू पर प्रोवाइड कर दी गई है और फिल्म को आई पर 6.3 आउट ऑफ 10 की रेटिंग मिली है। और फिल्म की मुख्य भूमिका में सायसा और आर्या के साथ और भी कलाकार देखने को मिले थे। और उसके बाद नंबर वन पर आती है साल दो हज़ार तेईस में रिलीज हुई एक्शन कॉमेडी वाली फिल्म Jailer.
काटना है, टुकड़े टुकड़े करने हैं।
बात करें फिल्म की कहानी की तो फिल्म में दिखाया गया है एक सख्त और ईमानदार जेलर मुत्तुवेल, जिसकी जेल में एक खतरनाक गुंडों का गिरोह कैद है और उस गिरोह के लोग अपने बॉस को जेल से निकालने के लिए खतरनाक साजिश रचते हैं। लेकिन जेलर ईमानदार आदमी होने के साथ साथ उसका दूसरा रूप भी है जो बहुत ही खौफनाक है, जिसके बारे में उसकी पत्नी और घर वालों को भी नहीं पता है। अब इस खौफनाक चट्टानी जेलर से ये लोग कैसे बचकर निकलेंगे, जानने के लिए आपको फिल्म देखनी होगी। फिल्म को आई पर 7.8 आउट ऑफ 10 की रेटिंग मिली है और फिल्म के मुख्य भूमिका में रजनीकांत, मोहनलाल, शिव कुमार, मिर्ना मेनन और तमन्ना भाटिया के साथ और भी कलाकार देखने को मिले थे।